नमस्कार दोस्तों, हम लोग Eduteria के द्वारा निकाला गया समान अध्ययन के 7500 प्लस एमसीक्यू का प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज प्रैक्टिस सेट नंबर 147 एवं 148 देखेंगे। तो आइए बिना समय गवाए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न कह रहा है कि सौर ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण का उदाहरण है। सौर ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण का उदाहरण है और इसका सही आंसर हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण। क्या है? प्रकाश संश्लेषण। और फोटोसेल जो है वो सौर ऊर्जा से क्या है, वो इलेक्ट्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। भारत में नैनो मिशन की शुरुआत हुई है। भारत में नैनो मिशन की शुरुआत हुई है, इसका आंसर हो जाएगा सी, वर्ष 2007 में हुआ है। समुद्र या महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? समुद्र या महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, सोनार का। क्या है? सोनार का। जब प्रकाश के प्राथमिक रंगों लाल, हरा और नीला को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो परिणामी रंग होगा। जब प्रकाश के प्राथमिक रंगों लाल, हरा और नीला को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो परिणामी रंग होगा और इसका आंसर हो जाएगा सी, सफ़ेद होगा। प्रकृति में कौन से बल का अस्तित्व प्रत्येक स्थान पर है? कौन से बल का अस्तित्व प्रत्येक स्थान पर है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, गुरुत्वाकर्षण बल। गुरुत्वाकर्षण बल एफ बराबर होता है formula G M one M two by क्या होता है, आर स्क्वायर होता है। किस वर्ग के पौधों में पानी और अन्य पदार्थों के संवहन के लिए संवहन ऊतक जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं? किस वर्ग के पौधों में पानी और अन्य पदार्थों के संवहन के लिए संवहन ऊतक जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं? सही जवाब हो जाएगा सी, टेरिडोफाइटा। कौन सी स्तनपायी जंतु है जो शिशुओं को जन्म न देकर अंडे देती है? कौन सी स्तनपायी जंतु है जो शिशुओं को जन्म न देकर अंडे देती है? और इसका सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा एकिडीना और प्लेटिपस दोनों, यानी डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। शिशुओं को जन्म न देकर अंडे देती है और यह स्तनपायी जंतु है। लाइसोसोम, जिसे आत्महत्या का थैला भी कहा जाता है क्योंकि उसमें आंसर जो हो जाएगा डी, जल अपघटक एंजाइम है। जल अपघटक एंजाइम है। मानव शरीर में मौजूद निम्नलिखित कोशिकाओं में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है? किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है? आंसर हो जाएगा ए, लाल रक्त कोशिका में। यूजेनिक्स किसके अध्ययन से संबंधित है? यूजेनिक्स किसके अध्ययन से संबंधित है? आंसर हो जाएगा डी, आनुवंशिक घटकों में फेरबदल के कारण मनुष्य में हुए परिवर्तन। आनुवंशिक घटकों में फेरबदल के कारण मनुष्य में हुए परिवर्तन। डाउन सिंड्रोम से ग्रसित व्यक्तियों में निम्न में से कौन सा रोग सर्वाधिक होता है? डाउन सिंड्रोम में ग्रसित व्यक्तियों में निम्न में से कौन सा रोग सर्वाधिक होता है? आंसर हो जाएगा सी, अल्जाइमर। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पूर्ण पाचन कहाँ पर होता है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पूर्ण पाचन कहाँ पर होता है? सही जवाब हो जाएगा सी, छोटी आंत में।
अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की सामान्य विशेषताएं होती है। अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की सामान्य विशेषताएं होती है और इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रति व्यक्ति निम्न आय, पूंजी निर्माण की निम्न दर, जनसंख्या दबाव, ये तीनों उपयुक्त में से जो है वो सभी। निम्नलिखित में कौन से कारक उत्पादन के कारक नहीं माने जाते हैं? कौन से कारक है जो उत्पादन के कारक नहीं माने जाते हैं? और इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा? डी, लाभ। निम्नलिखित में किस समिति का संबंध गरीबी मापन से नहीं है? किस समिति का संबंध गरीबी मापन से नहीं है? आंसर हो जाएगा बी, पीजे नायक। क्या है? PJ Nayak. Conspiracy to kill Rajiv Gandhi, conspiracy to kill Rajiv Gandhi नामक पुस्तक के लेखक कौन है? और सही जवाब हो जाएगा बी, के रंगोत्थमन। क्या है? के रंगोत्थमन। इनमें से गंगा नदी में उत्तर से आकर मिलने वाली नदी है। गंगा नदी में उत्तर से आकर मिलने वाली नदी है। सही जवाब हो जाएगा डी, कोसी बूढ़ी गंडक। कोसी और बूढ़ी गंडक। संयुक्त राष्ट्र प्रत्येक वर्ष किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस मनाता है? अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस मनाता है। सही जवाब हो जाएगा ए, दो दिसंबर। उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? दुर्गेश नंदिनी के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? सही जवाब हो जाएगा बी, बंकिम चंद्र चटर्जी। निम्नलिखित में किसे चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है? चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, ताम्रपाषाण युग। ताम्रपाषाण युग। मौर्य वंश के पश्चात किस वंश का राज स्थापित हुआ? मौर्य वंश के पश्चात किस वंश का राज स्थापित हुआ? और इसका आंसर हो जाएगा सी, शुक वंश का। निम्नलिखित में से किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया? किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया था? सही जवाब हो जाएगा बी, अलाउद्दीन खिलजी। जयप्रकाश नारायण निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंधित है? जयप्रकाश नारायण निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंधित है? आंसर हो जाएगा डी, भारत छोड़ो आंदोलन। अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पाटलिपुत्र। गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के शासनकाल में प्राप्त हुआ? गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के शासनकाल में प्राप्त हुआ? और इसका आंसर हो जाएगा सी, कनिष्क। निम्नलिखित में किसने सिविल सेवा परीक्षाओं में प्रवेश की अधिकतम आयु की सीमा 21 से घटाकर 19 कर दी थी? 21 से घटाकर उन्नीस बीस कर उन्नीस वर्ष कर दी थी, 21 से घटाकर। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लॉर्ड लिटन। सभी राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था होगी संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? सभी राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था होगी संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? आंसर हो जाएगा बी, अनुच्छेद 214। संविधान सभा द्वारा राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का सत्यापन कब किया गया था? संविधान सभा द्वारा राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का सत्यापन कब किया था? और इसका आंसर हो जाएगा ए, मई उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। भारत में क्षेत्रीय परिषदों के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है वो सही है? तो परिषदें भारतीय संघ व्यवस्था के उपसंघीय सूत्र के रूप में कार्य करती है, सही है। परिषदें भारतीय संघ व्यवस्था में राजाओं के मध्य सहयोग एवं एकीकरण का मार्ग प्रशस्त करती है, सही है। आंसर हो जाएगा सी, एक तथा दो दोनों। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष निम्नलिखित में कौन थे? और इसका सही जवाब हो जाएगा ए, फजल अली। निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है? कौन सा जो है वो कथन गलत है? तो वो है मंत्रिमंडल सचिवालय का प्रशासनिक प्रमुख प्रधानमंत्री होता है, ये गलत है। तीनों प्रधानमंत्रियों की मृत्यु उनकी पदावधि के दौरान हो गई थी। तीन प्रधानमंत्रियों की मृत्यु उनकी पदावधि के दौरान हो गई थी। मोरारजी देसाई सबसे अधिक उम्र के प्रधानमंत्री बने, सही है। कैबिनेट मंत्रियों में सबसे बड़ा कार्यकाल जगजीवन राम का रहा, ये भी सही है। तो आंसर हो जाएगा डी। वायु के क्षैतिज संचलन के ताप का स्थानांतरण क्या कहलाता है? वायु के क्षैतिज संचलन से ताप का स्थानांतरण क्या कहलाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अभिवहन। निम्नलिखित में कौन सा कथन पार्थिव विकिरण के संबंध में सही है? पार्थिव विकिरण के संबंध में जो है वो सही है। तो पृथ्वी द्वारा उत्सर्जित दीर्घ तरंग ऊर्जा में वायुमंडल को नीचे से गर्म करना। पृथ्वी द्वारा उत्सर्जित दीर्घ तरंग ऊर्जा से वायुमंडल को नीचे से गर्म करना। अफ्रीका के उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को किस नाम से जाना जाता है? अफ्रीका के उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को किस नाम से जाना जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, सवाना। भूकंपीय तीव्रता को किससे मापा जाता है? भूकंपीय तीव्रता को सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, रिक्टर स्केल। महाद्वीपों एवं महासागरों के वितरण से संबंधित महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत किस वैज्ञानिक के द्वारा प्रतिपादित किया गया? महाद्वीपों एवं महासागरों के वितरण से संबंधित महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत किस वैज्ञानिक के द्वारा प्रतिपादित किया गया? और इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा अल्फ्रेड वेगनर। निम्नलिखित में कौन सा खनिज सामान्यतः आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों में पाए जाते हैं तथा इसका उपयोग विद्युत उपकरण बनाने में किया जाता है? और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा? तो हो जाएगा बी, माइका। क्या होगा? माइका। अगला है चलबासी पशुचरण पद्धति भारत के किन राज्यों में प्रचलित है? चलबासी पशुचरण पद्धति, और इसका सही जवाब हो जाएगा ए, राजस्थान। अल्कोहलिक खमीरन, अल्कोहलिक खमीरन का आखिरी उत्पाद क्या है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इथाइल अल्कोहल। क्या है? Ethyl alcohol. Hydrochloric acid कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है क्योंकि वह अभिक्रिया करता है, और इसका जवाब हो जाएगा कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से, कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से। क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण क्या होता है? क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण क्या होता है? और इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, दो आठ सात हो जाएगा, दो आठ सात हो जाएगा।
टरबाइन व डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं? किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में? और इसका सही जवाब हो जाएगा वो मैकेनिकल ऊर्जा को। टरबाइन को या डायनेमो को जब घुमाएंगे तो हमारा क्या होगा? विद्युत उत्पन्न होगा। तो जो घुमाना हुआ वो मैकेनिकल ऊर्जा हुआ और जो उत्पन्न हुआ वो क्या हो गया? वो हो गया विद्युत ऊर्जा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी CO2 आवश्यक है। रसायन उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है? रसायन उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है? और इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा? B H two S O four, H two S O four. अगला है, किसी निश्चित तापमान पर संतृप्त विलयन कैसा होता है? किसी निश्चित तापमान पर संतृप्त विलयन कैसा होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ठोस विलेय घोलने में असमर्थ, ठोस विलेय घोलने में असमर्थ। अंग्रेजी साहित्य के लिए पहली बार ज्ञानपीठ पुरस्कार कब दिया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 2018 ईस्वी में। भारतीय थल सेना के दक्षिण पश्चिम कमांड का मुख्यालय कहाँ है? भारतीय थल सेना के दक्षिण पश्चिम कमांड का मुख्यालय कहाँ है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जयपुर। याकोहामा रणनीति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? याकोहामा रणनीति सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी आपदा प्रबंधन से, आपदा प्रबंधन से। बर्फानी तूफान किस प्रकार की आपदा है? बर्फानी तूफान किस प्रकार की आपदा है? और इसका आंसर हो जाएगा ए वायुमंडलीय है। वे कौन से विशेष प्रकार के भौतिक और तटीय पारिस्थितिकी तंत्र है जिसे यूनेस्को के मानव और जीव मंडल प्रोग्राम एम ए बी के अंतर्गत मान्यता प्राप्त है? आंसर हो जाएगा ए जीव मंडल नियम आरक्षित क्षेत्र, जीव मंडल नियम जो है वो आरक्षित क्षेत्र है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 148 के पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है कि जब सकल घरेलू उत्पाद में से उत्पादन की प्रक्रिया में प्रयुक्त मशीन और पूंजी के मूल्य में आई कमी को घटा दिया जाता है तो इसे कहते हैं। आंसर हो जाएगा डी निवल घरेलू उत्पाद एनडीपी। न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास किस पंचवर्षीय योजना की सर्वोच्च प्राथमिकता थी? न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास किस पंचवर्षीय योजना की सर्वोत्तम प्राथमिकता थी? और इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नौवीं पंचवर्षीय योजना का। किस द्रव की बाष्पन दर, किसी द्रव की बाष्पन दर जो है वो उपरोक्त सभी पर निर्भर करती है। सौर मंडल का हेलियोसेंट्रिक मॉडल, सौर मंडल का हेलियोसेंट्रिक मॉडल सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? सही आंसर हो जाएगा D Nicolaus Copernicus, Nicolaus Copernicus. निम्नलिखित में कौन सा ग्रह मानव द्वारा खोजा गया प्रथम ग्रह है? और इसका आंसर हो जाएगा बी यूरेनस है। मानव द्वारा खोजा गया प्रथम ग्रह जो है वो यूरेनस है। उसके बाद नेपच्यून, उसके बाद प्लूटो, बाद में प्लूटो को बौना ग्रह के नाम से संबोधित करने लगे। द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना अवस्था से सीधे गैस अवस्था में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं?
द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना अवस्था से सीधे गैस अवस्था में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? सही आंसर हो जाएगा बी, ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन कहते हैं। लट्टू को घुमाना किसका एक उदाहरण है? लट्टू को घुमाना किसका एक उदाहरण है? और ये उदाहरण है अभिकेंद्रीय बल का, सेंट्रीपिटल फोर्स का। किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? और इसका सही जवाब हो जाएगा बी, अभिकारक। वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण होता है। वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण होता है। आंसर हो जाएगा डी, समतल व उत्तल होता है। पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन के लिए सक्षम बनाता है? सही जवाब हो जाएगा सी, जाइलम। मानव शरीर में लैंगरहैंस की दीपिका कहाँ पाए जाते हैं? लैंगरहैंस की दीपिका कहाँ पाए जाते हैं? सही जवाब हो जाएगा बी, अग्न्याशय में। इनमें से किस योगदान के लिए एडवर्ड जेनर प्रसिद्ध है? किस योगदान के लिए एडवर्ड जेनर प्रसिद्ध है? आंसर हो जाएगा ए, टीका के लिए, वैक्सीनेशन के लिए। डीपीटी वैक्सीन में पी किसे संदर्भित करता है? आंसर हो जाएगा बी, पर्टुसिस। क्या है? पर्टुसिस। निम्नलिखित में कौन सा स्तनधारी वर्ग के अंतर्गत नहीं आता है? स्तनधारी वर्ग के अंतर्गत नहीं आती है और इसका आंसर हो जाएगा बी, छिपकली। निम्नलिखित जीव समूह में कौन सा जीव समूह मुकुलन द्वारा प्रजनन करता है? मुकुलन द्वारा प्रजनन करता है। आंसर हो जाएगा बी, सिलेंट्रेटा। क्या है? सिलेंट्रेटा। रक्त क्षीणता यानी एनीमिया की स्थिति किसकी वजह से उत्पन्न होती है? तो यह होती है बी, आरबीसी की कमी से। मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा सोचने, बुद्धिमानी, याददाश्त और सीखने की क्षमता जैसी क्रियाओं को प्रेरित करता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, सेरेब्रम। क्या है? सेरेब्रम। निम्नलिखित में से किसे मानव शरीर की जैव रसायन प्रयोगशाला भी कहा जाता है? जैव रसायन प्रयोगशाला भी कहा जाता है। आंसर हो जाएगा सी, लीवर को। शैवाल पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम के निम्नलिखित में से किस स्तर में आता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्पादक में। कौन सा जीव वर्मी कंपोस्टिंग में मदद करता है? वर्मी कंपोस्टिंग में मदद करता है। आंसर हो जाएगा डी, केचुआ। वसा का पाचन करने वाला एंजाइम लाइपेज निम्न में से किसके द्वारा स्रावित होता है? आंसर हो जाएगा सी, अग्न्याशय के द्वारा। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार दो वस्तुओं के बीच का बल खाली स्थान होता है। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार दो वस्तुओं के बीच का बल खाली स्थान होता है। आंसर हो जाएगा डी, उनके द्रव्यमान के गुणज के समानुपातिक होता है। एक ध्रुव को दूसरे ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक अर्धवृत्त क्या कहलाता है? एक ध्रुव को दूसरे ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक अर्धवृत्त का क्या कहलाता है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, देशांतर रेखा।
निम्न में से कौन सा चट्टान मैग्मा या लावा के जमने से नहीं बनती है? मैग्मा या लावा के जमने से नहीं बनती है। आंसर हो जाएगा डी, चूना पत्थर। अटलांटिक महासागर की जलधारा निम्न में से कौन नहीं है? सही जवाब हो जाएगा डी, अगलुहास। क्या है? अगलुहास। कथनों पर विचार करें और कितने कथन सही है ये बताएं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा कि 1000 मीटर से 2000 मीटर तक की ऊंचाई वाले क्षेत्रों में अर्ध शीतोष्ण कटिबंधीय ये वन पाए जाते हैं, ये सही है। 1500 से 300 मीटर की ऊंचाई के बीच शंकुधारी वृक्ष पाए जाते हैं, सही है। 3600 मीटर से अधिक ऊंचाई पर अल्पाइन वनस्पति पाई जाती है, सही है। अधिक ऊंचाई वाले भागों में लीचन घास पाया जाता है, सही है। आंसर हो जाएगा सभी चारों जो है वो सही है। भारतीय रेलवे ने विविध संस्कृति के लोगों को एक साथ लाकर भारत के स्वतंत्रता संग्राम में योगदान दिया है, यह कथन किसका है? तो ये कथन है महात्मा गांधी का। भारतीय रेलवे ने विविध संस्कृति को लोगों को एक साथ लाकर भारत के स्वतंत्रता संग्राम में योगदान दिया है, यह कथन है महात्मा गांधी का। निम्नलिखित में से किसमें ऑक्सीजन अनुपस्थित रहता है? आंसर हो जाएगा ए, किरोसिन में। आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो कहा जाता है लेवोजियर का। क्या है? लेवोजियर का। कौन सा सबसे भारी धातु है? कौन सा सबसे भारी धातु है? सही आंसर हो जाएगा डी, प्लेटिनम। बैकेलाइट निम्नलिखित में से किसके संघनन से बनता है? बैकेलाइट। आंसर हो जाएगा डी, फिनॉल एवं फॉर्मेल्डिहाइड के। टेफ्लॉन निम्नलिखित में से किसका बहुलक है? आंसर हो जाएगा ए, टेट्राफ्लोरोएथिलीन का। टेट्राफ्लोरोएथिलीन का। भारत में राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन की व्यवस्था निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, दक्षिण अफ्रीका से। अंतर्राज्यीय परिषद इंटर स्टेट काउंसिल के गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? सही जवाब हो जाएगा बी, अनुच्छेद दो सौ तिरसठ। राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, पढ़ा लिखा हो। सरकारी सेवाओं में अनुसूचित जाति जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए पदोन्नतियों में आरक्षण की व्यवस्था किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा किया गया? और इसका आंसर हो जाएगा सी, पचासीवा। भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। यदि भारतीय संघ में एक नए राज्य का सृजन किया जाता है तो संविधान की किस अनुसूची का संशोधन करना होगा? आंसर हो जाएगा ए, प्रथम अनुसूची का। संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति किसके पास होती है? आंसर हो जाएगा ए, प्रधानमंत्री के पास। क्षेत्रीय परिषदों का सृजन हुआ है तो यह हुआ है संसदीय कानून द्वारा। विष्णु पुराण निम्नलिखित में से किस वंश से संबंधित है? तो यह संबंधित है मौर्य वंश से विष्णु पुराण। सर्वप्रथम दिल्ली के अमीरों का दमन निम्न में से किसके शासक द्वारा किया गया? किस शासक द्वारा किया गया था दिल्ली के अमीरों का दमन? तो आंसर हो जाएगा बी, इल्तुतमिश। निकोलो कोंटी निम्न में से किस शासक के समय विजयनगर आया था? आंसर हो जाएगा देवराय प्रथम।
द्वितीय आंग्ला मैसूर युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का गवर्नर जनरल था वारेन हेस्टिंग्स। भारत के चावल के कटोरे क्षेत्र का नाम से जाना जाता है और इसका आंसर हो जाएगा बी, कृष्णा गोदावरी का डेल्टा क्षेत्र। रेडियो कार्बन तिथि निर्धारण विधि से किसकी आयु का पता चलता है? आंसर हो जाएगा ए, जीवाश्म का। किसके? जीवाश्म का। पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए निम्नलिखित गैसों में से किसे प्रयोग में लाया जाता है? आंसर हो जाएगा बी, क्लोरीन को। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी उन्नीस सौ चौरासी में। कितने में? उन्नीस सौ चौरासी में। सूची एक और सूची दो को मिलान करना है। आइए मिलान करते हैं। विजय घाट लाल बहादुर शास्त्री के लिए, अभय घाट जो है मोरारजी देसाई के लिए, चैत्रा भूमि जो है वो बी आर अंबेडकर के लिए, और कर्म भूमि जो है वो शंकर दयाल शर्मा के लिए। आंसर जो हमारे पास होगा वो डी हो जाएगा। यजुर्वेद की किस शाखा को शुक्ल यजुर्वेद के नाम से जाना जाता है? किस शाखा को शुक्ल यजुर्वेद के नाम से जाना जाता है? आंसर हो जाएगा सी, वाजसनेयी। वाजसनेयी। ये था एडुटेरिया वस्तुनिष्ठ सामान्य अध्ययन के पचहत्तर सौ प्लस बुक में दिया हुआ प्रैक्टिस सेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।